दोस्तों, मैं हर्षिता और आप देख रहे हैं twins my world. जैसा कि अभी आपने थंबनेल तो देख ही लिया है और बहुत सारे लेडीज़ के मन में ये क्वेश्चन ज़रूर आता है कि उनके menstruation के दौरान उनको ब्लड के साथ साथ ये जो clots होते हैं, जो खून के थक्के होते हैं, क्या उसका निकलना बिल्कुल नॉर्मल है या एबनॉर्मल है? क्योंकि बहुत सारी लेडीज़ होती हैं, वो कभी कभी घबरा भी जाती हैं, उनको लगता है कि डॉक्टर के पास ज़रूरी है जाना। तो आज की स्पेसिफिक वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि ये जो खून के थक्के हैं, कब ये नॉर्मल होते हैं, कब ये एबनॉर्मल होते हैं। It means कि कब आपको डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं है और कब जाने की ज़रूरत है, सारे बारे में आज इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे। तो प्लीज़ वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है, चैनल पसंद आ रहा है, तो चैनल सब्सक्राइब करने में प्लीज़ कोई कंजूसी मत करिए। जल्दी से जल्दी मेरे एक लाख सब्सक्राइबर बनाने में मेरी मदद करें। रही बात, जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये जो menstruation के समय बहुत सारे लेडीज़ के मन में क्वेश्चन आता ही आता है और जनरली आपने देखा होगा कि ये जो सेकंड डे और थर्ड डे होता है, उस समय आपके जो clots होते हैं, जो खून के थक्के होते हैं, वो ज़्यादा पास होते हैं। तो इसके पीछे का रीज़न क्या है, ये मैं आपको थोड़ा सा नटसेल में बताना चाहूँगी। जैसे कि आप लोगों को पता है कि menstruation का जो कंप्लीट जो साइकिल होता है वो अट्ठाईस से तीस दिन का होता है, जनरलाइज वे में बात करें। और जो थर्टीन से फोर्टीन डे होता है वो ओवुलेशन का टाइम होता है, जिस समय महिला के शरीर से एक मैच्योर एग होता है वो रिलीज़ होता है रिलीज़ होता है और उसका अगर हेल्दी स्पर्म के साथ फर्टिलाइजेशन हो जाए तो वहाँ से ये जो बेबी बनाने का जो प्रोसेस है वो शुरू होता है। क्योंकि उसके बाद जो आपकी यूटेरस है उसकी लाइनिंग थोड़ी सी मोटी होने लगती है, वो थिकन होने लगता है, जो एंडोमेट्रियम जिसे कहते हैं, बच्चेदानी का जो पूरा पार्ट होता है वो कुशन का काम करता है, जहाँ पर वो जो जाइगॉट है वो फर्टिलाइज होके यूटेरस की वॉल पर चिपक जाए। क्योंकि ये जो पूरा menstruation है उसका सिर्फ एक ही मकसद होता है, आपकी pregnancy. लेकिन एज सुन एज, जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो फर्टिलाइज जो एग है वो धीरे धीरे वो मल्टीप्लाई होता है बहुत सारे सेल्स में, जैसे दो से चार, चार से सोलह, ऐसे ऐसे मल्टीप्लाई होता है और धीरे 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 आपके यूटेरस की वॉल पे जहाँ पर एक तरह से कुशन बन रहा होता है। कुशन इन द सेंस मैं आपको बोलूँ कि बच्चेदानी की जो वॉल होती है, जो दीवार होती है, जिसे हम एंडोमेट्रियम कहते हैं, वो थोड़ा सा थिक होना, थोड़ा मोटा होना शुरू हो जाती है, क्योंकि उसे वहाँ पर नौ महीने की जर्नी कंप्लीट करनी होती है। वो जो जाइगॉट होता है वो यूटेरस की वॉल पर चिपकता है, वहाँ पर सेटल डाउन होता है, उसके बाद आपके बेबी बनाने का काम शुरू होता है और साथ ही साथ प्लेसेंटा का भी निर्माण हो रहा होता है। तो इसके लिए यूटेरस जितना थिक रहेगा, उसकी प्लेसमेंट अच्छे से होगी, बेबी अच्छे से चिपक पाएगा, इसलिए ये सारी प्रोसेस शुरू होती है। लेकिन जैसे ही आपको अगर हेल्दी स्पर्म नहीं मिलता है, स्पर्म के एब्सेंस में ये यूटेरस है जो कि लाइनिंग जिसकी मोटी हो रखी है, जिसकी दीवार थोड़ी सी कुशन थोड़ा अच्छे से जो वो प्रिपेयर कर चुका है, लेकिन स्पर्म तो मिला ही नहीं, तो ये सारा जो शेड आउट कर देगा, जितना भी आपका जैसे ब्लड के रूप में शेड आउट होता है, कुछ clots भी निकलते हैं, जैसे मैंने आपको बताया कि जो एवरी सेकेंड या थर्ड डे menstruation के आपने देखा होगा कि मोटे मोटे से क्लॉट्स निकलते हैं। तो ये जो क्लॉट्स हैं आपकी एंडोमेट्रियम की वॉल है जो शेड आउट होती है, तो ये शेड आउट धीरे धीरे हो जाएगी और कंप्लीट जो यूटेरस है वो क्लीन हो जाएगा। तो ये बिल्कुल भी नॉर्मल सी बात है। अगर इसका जो क्लॉट्स है, जो खून के थक्के हैं, वो थोड़े से कम मात्रा में निकल रहे हैं, लेकिन एज सुन एज जैसे ही आपको लगता है कि थक्के ज़्यादा निकल रहे हैं, मे बी मतलब आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि ये नॉर्मल नहीं है। आपके पीरियड्स के हिसाब से, जैसा आपको जनरली पीरियड्स के दौरान होता है, ये नॉर्मल नहीं लगेगा। आपको बड़े बड़े से थक्के अगर नज़र आएंगे तो आपको इमीडिएटली डॉक्टर से मिलने की ज़रूरत है, क्योंकि बहुत सारे इसके हिडन रीजंस हो सकते हैं। लाइक अगर आप थायराइड से ग्रसित हैं, या फिर आपको फाइब्रॉइड्स की प्रॉब्लम है, सिस्ट बन रहे हैं, या पीसीओडी की प्रॉब्लम है, पीसीओएस है, तो इस केसेस में आपको खून के जो थक्के हैं वो बहुत बड़े बड़े से और एबनॉर्मल साइज़ के आपको दिखाई देंगे। तो इस केस में बिना किसी देरी के आप अपने डॉक्टर से ज़रूर मिलिए, जो बातें हैं खुल के ज़रूर बताएं कि आपको कब से दिक्कतें आ रही हैं, क्या परेशानी हो रही है, तो डॉक्टर अपने हिसाब से आपको मेडिकेशन रन कर देंगी, उसके हिसाब से सब कुछ ठीक हो जाएगा। लेकिन इसके पीछे की जो साइंस है ये यही है, बाकी और इसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है। और अगर मान लीजिए कि किसी मंथ आपका ब्लड लॉस बहुत ज़्यादा हो गया, उस केस में आपको मे बी एनीमिया के आप शिकार ना हो जाएं। आपको सबसे ज़्यादा ज़रूरी है अपने डाइट में हरी पत्तेदार सब्जियों को ज़रूर ऐड करिए, खास करके पालक का सेवन बहुत ज़्यादा करिए, क्योंकि पालक ऐसा जो चीज़ होता है उसके अंदर बहुत ज़्यादा आयरन कंटेंट होता है, जिससे कि आपको एनीमिया की प्रॉब्लम नहीं होती है। साथ ही साथ अगर आप बीटरूट खाते हैं, चुकंदर लेते हैं, या फिर अगर आप अनार के दाने खाते हैं या जूसेस ले सकते हैं, तो इससे जो आपकी खून की जो कमी है वो कंप्लीट होगी और आप एनीमिया के शिकार नहीं होंगे। तो जब कभी आपको ऐसा लगे कि आपके शरीर से बहुत ज़्यादा ब्लड लॉस हो रहा है, आपको काफ़ी ज़्यादा थकान महसूस हो रही है, कभी-कभी चक्करें भी आ रही हैं, तो आप इमीडिएटली अपने डॉक्टर से ज़रूर मिलिए, क्योंकि कुछ क्लॉट्स नॉर्मल होते हैं, लेकिन कई बार ऐसा देखा जाता है कि क्लॉट्स अगर बड़े हैं या ब्लड लॉस अगर बहुत ज़्यादा हो रहा है तो उस समय आपको इमीडिएटली अपने डॉक्टर से मिलने की ज़रूरत है। कोई भी मन में डाउट रहता है, कोई क्वेरी रहती है या कोई सजेशन रहता है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करना मत भूलिए। और साथ ही साथ अगर चैनल पसंद आ रहा है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना मत भूलें। Thanks for watching twins my world.